अम्बानी परिवार के एंटीलिया में एक के बाद एक फंक्शन्स हुए जा रहे हैं महंदी, हल्दी, शिवशक्ती, पूजा के बाद अब मुसालू फंक्शन की तस्वीरे और विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है मुसालू एक गुजराती रस्म है जिसमें होने वाले दूले दूलन के ननिहाल वाले पहुँचते हैं और साथ मिलकर गरवा करते हैं 9 जुलाई 2024 को अनन्त अम्बानी और रादिका मर्चेंट के मुसालू समारो का जश्न एंटीलिया में मनाया गया इसके साथ ही गरवा रास नाइट का भी आयोजन हुआ अम्बानी परिवार के मुसालू फंक्शन में सिंगर किंजल देव ने परफॉर्म किया और उन्होंने एंटीलिया की कई सारे इंसाइट तस्वीरे और विडियो शेयर किये हैं बता दे किंजल देव एक गुजराती सिंगर हैं वो आए दिन गरवा और डान्विया रास में गाने भी गाती हैं वाइरल वीडियो में अम्बानी परिवार की होने वाली बहु राधिका जुम जुम के नाश्ती दिख रही हैं इस फंक्शन के लिए राधिका मर्चंट ने हैवी वर्क वाला पीच टोन लहंगा पहना था उन्होंने अपने लहंगे को मैचिंग दुपट्टे और चोली के साथ क्यारी किया साथी गले में उन्होंने एक हैवी जडाओ हार डाला इसके अलावा जुम के चूरियों ने उनके लुक को और भी खुबसूरत बना दिया वीडियो में देखा जा सकता है कि राधिका अपने मुसालूप फंक्शन में जम कर इंजॉय कर रही है और काफे खुश दिख रही हैं अम्मानी परिवार की होने वाली बहुग इस दोरान दूली राजा अनन्त अम्मानी का भी लुक दिखा रेड कलर के कुर्ता पजामा सेट में वो काफी जच रहे थे इसके अलावा उन्होंने कुर्ता पजामा के साथ उन्होंने चिकन कारी कोट और डायमन एमराल ब्रोच भी पहना था आपको बता दे अनन्त अम्मानी का ये ब्रोच 1.3 करोड का है मुसालू नाइट में नीता मुकेश अम्मानी खूब एक्टिव रहे इस फंक्शन के लिए नीता अम्मानी ने गुजराती प्रिंटेड मल्टी हूड लहंगा चोली पहनी थी वहीं लहंगे पर हर जगा फूलो और हार्ड शेप की कढ़ाई का काम था मीता ने अपने बालों में बन बनाया था और फिर उसे पौपल फूलो से सजाया था वहीं उन्होंने अपनी लुक को तिकली शेप के रूबी जड़े हार और मैचिंग एरिंग्स के साथ पूरा किया खुल मिलाकर वह यहां इतनी खुबसूरत लग रही थी कि उनके आगे उनकी होने वाली बहु राधी का भी फीकी दिख रही थी मीता अमबानी के साथ यहां मुकेश अमबानी को भी स्पॉट किया गया उन्होंने इस फंक्शन के लिए चिकन कारी जैकेट के साथ ओफ वाइट कलर का कुर्ता पहना था मुसालू फंक्शन एंटीलिय में एक बड़े हॉल में रखा गया था यहां अमबानी परिवार के कई और सदस्ते भी दिख रहे हैं अम्बानी परिवार के कई सदस्तियों ने यहां जम कर गर्बा किया वही कोकिला बेन अम्बानी अपनी दोनों बेटियों के साथ यहां बैठी नजर आ रही है यही नहीं मेहमानों के मनुरंजन के लिए गुजरात से गर्बा आर्टिस्ट भी बुलाए गये जिन्होंने अपने डान से यहां का समाही बांग दिया वही एक और तस्वीर में रादिका मर्चेंट ननद इशा अम्बानी की बेटी आध्या के साथ खेल टीन नजर आ रही है देश के सबसे अमीर परिवार की होने वाली बहु यहां जमीन पर बैठी है और वो जिस तरह से बच्चे के साथ खेल रही है उसे देखकर लगता है कि अम्बानी परिवार के साथ वो बहुत घुलमी गई है मुसालू रस्म की तस्वीरे अभी इंटरनेट पर वायरल वोई रही है कि इसी बीच अम्बानी परिवार में हुए माता के चौकी की तस्वीरे भी सामने आ गई है जी हां अनंत राधिका की शादी से पहले इंटीलिया में माता की चौकी का भी आयोजन किया गया इवेंट में दूले की मा नीता अम्बानी का लुक सामने आया है लाल साडी और भारी गहनों में नीता अम्बानी महारानी जैसी दिख रही है इस दिन के लिए नीता ने अनुराधा वकील के कलेक्शन से रेड कलर की हैवी साडी पहनी नीता अंबानी ने अपनी साड़ी के साथ 9 रत्न चोकर भी पहना जिसमें 9 रत्न नीलम, पन्ना, हीरा और मानि जड़े हुए थे इस बेशकीमती चोकर के साथ उन्होंने मैचिंग जुमके पहने जिसमें पन्ना और हीरे जड़े थे देखा जाए तो नीता अंबानी का ये लुक बहुत दिव्य है और वो बहुत ही खुब्सूरत दिख रही है वही इस समय इंटरनेट अनन्त, अंबानी और रादिका मर्चंग के प्रीवेडी फंक्शन्स की तस्वीरों वीडियो से पटा पड़ा है जहां देखो बस अंबानी इस की तस्वीरे ही देखने को मिल रही है वही अब इंतजार है 12 जुलाई का जब रादिका और अनन्त की बिग फैट वेडिंग होगी ब्यूरो रिपोर्ट E24 झाल